हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाएंगे बहुत ही टेस्टी सी सब्जी, वो भी gobhi और मटर की। अगर एक बार ये सब्जी बना ली तो बार-बार इस सब्जी को बनाना आप पसंद करेंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि अगर आप चैनल पर नए आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करना और रेसिपी देखने के लिए वीडियो को फुल वॉच कीजिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो यहाँ पर मैंने gobhi को काट कर इस तरह से इसके छोटे-छोटे टुकड़े कर दिए हैं और इसमें से कीड़े वगैरह मैंने साफ कर लिए हैं। कीड़े निकालने के लिए आप gobhi को गर्म पानी कर कर उसमें नमक डाल कर भी आप इसके कीड़े वगैरह निकाल सकते हैं। और यहाँ पर मैंने gobhi को अच्छे से काट कर धो लिया है। और यहाँ पर मैंने मटर को छील कर उसके दाने निकाल लिए, इसको भी मैंने धो लिया है। कढ़ाई को मैंने गैस पर चढ़ा दिया है। इसमें मैंने बड़ा दो चम्मच ऑयल डाला है और ऑयल को हम अच्छे से गरम कर लेंगे। ऑयल गरम होने पर हम इसमें जीरा डाल देंगे और जीरे को हम चटकने देंगे। और जब हमारा जीरा अच्छे से चटक जाएगा तब मैं इसमें एक मीडियम साइज़ की कटी हुई प्याज डाल दूंगी और प्याज डालने के बाद हम इसको दो मिनट लगभग भून लेंगे। उसके बाद हमें इसमें कटी हुई hari mirch चार पांच काट कर डाल देनी है। तो यहाँ पर मैं इसमें hari mirch डाल रही हूँ। hari mirch को भी हम इसमें भून लेंगे। और अब हम इसमें बारीक कटा हुआ लहसुन डाल देंगे और लहसुन को भी इसमें हम भून लेंगे। इन सारी चीज़ों को हम आपस में मिक्स करेंगे और फिर इसको भूनेंगे। जब प्याज हमारी अच्छे से भुन जाएगी तब हम इसमें मसाले डाल देंगे। तो मसालों में मैं डालूंगी एक चम्मच haldi, एक चम्मच मैं पिसी हुई मिर्च डालूंगी और एक चम्मच मैं इसमें garam masala डालूंगी और एक चम्मच ही मैं इसमें धनिया पाउडर डालूंगी और स्वाद अनुसार इसमें हम नमक डाल देंगे। और मसाले डालने के बाद हम इसको चला देंगे, मिक्स कर लेंगे। उसके बाद मैं इसमें लगभग थोड़ा सा ही पानी डालूंगी और पानी डालने के बाद इस मसाले को हम अच्छी तरह से भूनेंगे। जब हमारा मसाला अच्छी तरह से भुन जाएगा तब मैं इसमें डालूंगी कटी हुई gobhi और gobhi डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे।
अच्छी तरह से मिक्स करने के बाद हम इसमें मटर डाल देंगे और मटर डालने के बाद हम मटर को भी इसमें अच्छी तरह से मिला लेंगे। और जब हमारी मटर भी इसमें अच्छी तरह से मिल जाएगी तो हम सब्जियों को ढककर रख देंगे और इसको पकने देंगे और थोड़ी देर बाद फिर हम इसको चेक कर लेंगे। इसी तरह हमें थोड़ी थोड़ी देर बाद इसको चलाते रहना है और पलटते रहना है। उसके बाद इसको ढककर रख देना है और लगभग पाँच मिनट बाद फिर से हम इसको चेक कर लेंगे और फिर से हम इसको पलट देंगे। और इस तरह से बनी हुई सब्ज़ी सच में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। एक बार बनाकर ज़रूर देखिए। इसको आप पूड़ी पराठे किसी के भी साथ खाइए, चाहे चावल के भी साथ खाइए, खाने में बहुत ही ज़्यादा ये टेस्टी लगती है। और हमारी ये सब्ज़ी थोड़ी सी कच्ची है तो फिर से हम दो मिनट के लिए इसको ढक देंगे और दो मिनट बाद फिर से हम इसको चेक करेंगे। तो ये देखिए यहाँ पर हमारी टेस्टी सी सब्ज़ी बनकर तैयार है। बहुत ही ज़्यादा लाजवाब बनी है। कलर देखिए इसका बहुत ही प्यारा आया है। खाने में तो पूछिए ही मत, ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगेगी। और ऊपर से हम इस पर डाल देते हैं कटा हुआ हरा धनिया। और धनिया को डालने के बाद हम इसको अच्छी तरह से मिक्स करेंगे। तो हमारी यहाँ पर सब्जी बनकर तैयार है। और अब हम इसको कर लेते हैं सर्व। तो फ्रेंड्स ये लीजिए यहाँ पर हमारी मटर और गोभी की सब्जी बनकर तैयार है। इसको एक बार बनाकर ज़रूर देखिए, खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगती है। सबको ये बहुत ही ज़्यादा पसंद आएगी। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट के साथ फ्रेंड दोस्तों को शेयर करना मत भूलना। तो मिलते हैं अच्छी सी नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए take care, thanks for watching.